हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study smart studio में। आज हम modern history में बंगाल के गर्वनर जनरल के बारे में पढ़ेंगे। यह है बंगाल के गर्वनर जनरल का क्रम। इनको हम नेक्स्ट स्लाइड में एक एक करके देखेंगे। बंगाल के प्रथम गर्वनर जनरल वॉरेन हेस्टिंग बनाए गए थे। 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट आया था। इस एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को अब बंगाल का गर्वनर जनरल कहा जाने लगा था। इस एक्ट में क्या प्रावधान था? इसमें कंपनी के कार्यों को नियंत्रित करना, संसदीय प्रणाली को स्थापित करना और राजनीतिक कार्यों को बढ़ावा देना था। इसी एक्ट के तहत 1774 में कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। इस सुप्रीम कोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश एलिजा इम्पी बनाए गए थे, जबकि अन्य न्यायाधीश हाइट चैम्बर व लिमनेस्टर बनाए गए थे। वॉरेन हेस्टिंग ने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से कलकत्ता में स्थानांतरित किया था। मुर्शिदाबाद कहाँ है? यह बंगाल में स्थित है। इसने मुर्शिदाबाद से कलकत्ता में राजकीय कोषागार को स्थानांतरित किया था। वह प्रत्येक जिले में फौजदारी व दीवानी अदालत की स्थापना की थी। वॉरेन हेस्टिंग को भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता कहा जाता है। भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? वॉरेन हेस्टिंग को। इसी के काल में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना की गई थी। इसने लगान के हिसाब की देखभाल के लिए राय रायन नामक अधिकारी की नियुक्ति की थी और इस पद को प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय दुर्लभराज का पुत्र राजा राजबल्लभ था। राय रायन के पद पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? राजबल्लभ। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सालबाई की संधि से समाप्त हुआ था और इसी के समय में ही द्वितीय मैसूर युद्ध हुआ था। यह युद्ध मंगलोर की संधि से समाप्त हुआ था। इसने 1781 में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के लिए प्रथम मदरसे की स्थापना की थी। प्रथम मदरसे की स्थापना किसने की थी? वॉरेन हेस्टिंग ने 1781 में। इसने गीता के अंग्रेजी अनुवादकार विलियम विल्किंस को आश्रय प्रदान किया था। गीता के अंग्रेजी अनुवादकार विलियम विल्किंस को हेस्टिंग ने आश्रय प्रदान किया था। वॉरेन हेस्टिंग के समय में ही 1782 में जोनाथन डंकन ने बनारस में एक संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी और सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जोन्स ने the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की थी।
इसके समय में ही भारत का प्रथम समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन हुआ था। भारत का प्रथम समाचार पत्र है बंगाल गजट, यह इसी के समय में हुआ था। हेस्टिंग ने बंगाली ब्राह्मण नंद कुमार पर झूठा आरोप लगाकर उसको फांसी की सजा भी दिलवा दी थी। यह सभी पॉइंट आपको याद रखना है वॉरेन हेस्टिंग के बारे में। इसके समय में क्या-क्या घटना हुई वो आपको याद रखना है। इसी के समय में पिट्स इंडिया एक्ट आया था। इसमें क्या प्रावधान था? इस एक्ट के तहत इंग्लैंड में एक नियंत्रित बोर्ड की स्थापना की गई। क्यों की गई थी? क्योंकि यह नियंत्रण बोर्ड कंपनी पर अपना नियंत्रण रख सके। वॉरेन हेस्टिंग से सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति किससे संबंधित है? वॉरेन हेस्टिंग से। पिट्स इंडिया के विरोध में हेस्टिंग ने इस्तीफा दे दिया था। इस्तीफा दे दिया इंग्लैंड वॉरेन हेस्टिंग ने। इस कारण इंग्लैंड में बर्फ द्वारा इस पर महाभियोग चलाया गया था। यह एकमात्र गर्वनर जनरल है जिस पर महाभियोग चलाया गया है, ये भी आपको याद रखना है। और किसने महाभियोग चलाया था? बर्फ ने। वॉरेन हेस्टिंग के इस्तीफे के बाद जॉन मैकफर्सन को अस्थायी गवर्नर बनाया जाता है। यह 1785 से 1786 तक गवर्नर जनरल बनता है। इसके बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा और पुलिस सेवा का जन्मदाता कहा जाता है। भारत में सिविल सेवा और पुलिस सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने प्रत्येक जिले में पुलिस थाने की स्थापना कर वहां कुछ पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति की थी। वह इसने जिले के समस्त अधिकार कलेक्टर के हाथ में दे दिए थे। इसने सत्रह सौ नवासी में दास व्यापार पर रोक लगाई थी। दास व्यापार पर रोक किसने लगाई थी? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में ही तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था और यह युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि से समाप्त हुआ था। इसी के समय में ही सत्रह सौ तिरानवे में इसने कॉर्नवालिस संहिता लागू की थी। यह शक्ति के पृथक्करण द्वारा न्याय व कर व्यवस्था को अलग-अलग करती है। कॉर्नवालिस संहिता शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत द्वारा न्याय व कर व्यवस्था को अलग-अलग करने का प्रावधान करती है। इसी के समय में ही सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्ती की शुरुआत की गई थी। स्थायी बंदोबस्त की योजना सर्वप्रथम जॉन शोर द्वारा बनाई गई थी और इसे सर्वप्रथम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस क्षेत्र में लागू किया गया था। इसमें क्या प्रावधान था? इसमें भू राजस्व का नब्बे प्रतिशत कंपनी रखेगी और दस प्रतिशत जमींदार रखेंगे।
यह सभी आपको स्थायी बंदोबस्ती के बारे में याद रखना है। इसके बाद सर जॉन शोर बंगाल का गर्वनर जनरल बनता है। सर जॉन शोर ने मैसूर के प्रति अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी। इसी के समय में ही सत्रह सौ तिरानवे में एक चार्टर एक्ट आया था और इसी के समय में ही सत्रह सौ पंचानवे में मराठों और निजामों के बीच खारदा का युद्ध हुआ था। इतना आपको सर जॉन शोर के कार्यकाल में याद रखना है। इसके बाद लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक बंगाल के गर्वनर जनरल बनते हैं। लॉर्ड वेलेजली स्वयं को बंगाल का शेर कहता था। लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि की शुरुआत की थी। लॉर्ड वेलेजली द्वारा सहायक संधि की शुरुआत की गई थी। यह किस लिए की गई थी? फ्रांसीसियों के भय को समाप्त करने और ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार करने के लिए सहायक संधि की शुरुआत की गई थी। इस संधि पर हस्ताक्षर करने वाले प्रमुख राज्य कौन कौन से हैं? हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा, बरार व भोसले। यह इस संधि को स्वीकार करने वाले प्रमुख राज्य हैं। इंदौर के होलकर ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, यह परीक्षा में पूछा जाता है। इसके अलावा सबसे पहली बार सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? हैदराबाद राज्य ने। लॉर्ड वेलेजली के आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। यह युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में लगा, लड़ा गया था और इस युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। इसी के समय में ही द्वितीय मराठा युद्ध हुआ था। द्वितीय मराठा युद्ध मराठा पेशवा व अंग्रेजों के बीच 1803 से 1805 के बीच लड़ा गया था। इसने 1800 में कलकत्ता में नागरिक सेवा में भर्ती युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी और इसने प्रेस पर प्रतिबंध भी लगा दिया था। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड वेलेजली ने। अब इसके बाद 1805 में कॉर्नवालिस पुनः गर्वनर जनरल बनाया जाता है, लेकिन इसकी मृत्यु उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में हो जाती है। इसकी समाधि अभी वर्तमान में उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में है और यह एकमात्र गर्वनर जनरल है जिसकी समाधि भारत में है और कहाँ है? उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में। इसके बाद सर जॉर्ज वेलू गवर्नर बनते हैं। इसके समय में आपको एक ही घटना याद रखना है। 1806 में बेलूर का सिपाही विद्रोह सर जॉर्ज वेलू के कार्यकाल में हुआ था।
बेलूर का सिपाही विद्रोह किसके कार्यकाल में हुआ था? सर जॉर्ज बेलो के। इसके बाद लॉर्ड मिंटो प्रथम बंगाल की गर्वनर जनरल बनाए जाते हैं। इसके समय में 1809 में अमृतसर की संधि हुई थी। अमृतसर की संधि अंग्रेजों और राजा रणजीत सिंह के बीच हुई थी और यह संधि चार्ल्स मैटकॉय की मध्यस्थता में लॉर्ड मिंटो प्रथम के कार्यकाल में हुई थी। इसी के काल में एक चार्टर एक्ट 1813 पारित हुआ था। चार्टर एक्ट 1813 कब पारित हुआ था? लॉर्ड मिंटो प्रथम के कार्यकाल में। इसके बाद लॉर्ड हेस्टिंग बंगाल के गवर्नर बनते हैं। इसके काल में प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था और यह युद्ध संगोली की संधि से समाप्त हुआ था। इसी के समय में ही तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। इस युद्ध के बाद पेशवा के पद को समाप्त कर दिया था। इसने 1818 में पिंडारियों का दमन किया था व प्रेस पर लगाए गए प्रतिबंध को भी हटा दिया था। इसी के समय में अठारह में टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम पारित हुआ था। लॉर्ड हेस्टिंग के समयकाल में मद्रास के गवर्नर थॉमस मुनरो थे। थॉमस मुनरो ने 1820 में मद्रास में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की थी। इसके तहत भूमि का वास्तविक स्वामी किसान को माना गया था। इसके बाद सर जॉन एडम्स को बंगाल का अस्थायी गर्वनर जनरल बनाया जाता है। लॉर्ड हेस्टिंग के बाद दो तीन महीनों के लिए जॉन एडम्स को बंगाल का अस्थायी गवर्नर बनाया जाता है। इसके बाद लॉर्ड हेस्टिंग गवर्नर जनरल बनते हैं। इनका कार्यकाल 1823 से 1828 के बीच होता है। इन्हीं के समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था, जो यांडबू की संधि से समाप्त हुआ था। और इनके समय में एक प्रमुख घटना हुई थी 1824 में बैरकपुर का सिपाही विद्रोह। बैरकपुर का सिपाही विद्रोह लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में हुआ था। इसके बाद विलियम बेंटिक्स बंगाल के गवर्नर जनरल बनाए जाते हैं। 1833 में इनके समय में एक चार्टर एक्ट आया था। इस चार्टर एक्ट में बंगाल के गवर्नर जनरल को अब भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। इस प्रकार विलियम बेंटिक्स भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने थे। नेक्स्ट वीडियो में हम भारत के गवर्नर जनरल के बारे में पढ़ेंगे। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। नेक्स्ट वीडियो में हम भारत के गवर्नर जनरल के बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching.